फाइनली गाइस आईफोन्स के लिए रिलीज कर दिया गया है गाइस 5G का अपडेट, जिसको आप लोग कैसे एक्सेस कर सकते हो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। उसके लिए गाइस आपको iOS 16.2 का जो बीटा अपडेट है गाइस वो इंस्टॉल करना पड़ेगा, जो कि गाइस डेवलपर 2 है, जिसका साइज अराउंड पांच जीबी का है, बट आप इसे इजीली इंस्टॉल कर सकते हो। यहाँ पे गाइस इंस्टॉल करने के लिए आपको कुछ स्टेप्स को फॉलो करना पड़ेगा, जिसके बाद आपको कुछ नए फीचर्स मिलेंगे। साथ ही साथ गाइस 5G का सपोर्ट मिलेगा iPhone 11, 12, 13, 14 ऑलमोस्ट उन सभी डिवाइसेस में जिसमें iOS 16.1 है, क्योंकि उसके लिए गाइस आपको iOS 16.2 को भी इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो iPhone में गाइस Developer Beta 2 कैसे इंस्टॉल करना है गाइस यहाँ पे मैं आपको प्रोसीजर बताने वाला हूं। बट चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो यार तो सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कर दो और बेल आइकन पे क्लिक करके उसे ऑल पे कर दो, ताकि आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले देखने को मिल जाए और आप ऐसी अमेजिंग इंफॉर्मेशन को मिस ना करें। तो यहाँ पे गाइस मैं आपको बता देता हूँ कि आप लोगों ने iOS 16.2 को इंस्टॉल कैसे करना है अपने iOS या iPhone में। डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दे रखा है, आपने बस उस पर क्लिक करना है और वो गाइस ओपन करना है सफारी में। उसके बाद गाइस नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, जहां पे आपको बहुत सारी चीजें देखने को मिलेगी, जहां पे आपको दो चीजें देखने को मिलेगी, डेवलपर और पब्लिक बीटा। तो पब्लिक बीटा भी गाइस सेफ होता है, उसमें बग कम होते हैं, बट डेवलपर वाले में बग ज्यादा होते हैं, बट हमें फीचर भी उसी में मिल रहा है। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है इंस्टॉल प्रोफाइल, कुछ और छेड़ने की जरूरत नहीं है। उसके बाद यहाँ पे आपने इंस्टॉल पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग इंस्टॉल पे क्लिक करोगे गाइस, यहाँ पे आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिलेगा अलाउ का, आपने सिंपली अलाउ पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको मैसेज पॉपअप होगा प्रोफाइल डाउनलोडेड। अब जैसे ही गाइस आपकी प्रोफाइल डाउनलोड हो जाएगी, उसके बाद गाइस आपने चले जाना है सेटिंग सेक्शन में, जहां पे आपको प्रोफाइल डाउनलोडेड का ऑप्शन देखने को मिलेगा, जिस पे क्लिक करने के बाद गाइस वहां पे आपको इंस्टॉल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, जिस पे आपने सिंपली इंस्टॉल कर लेना है। जैसे आप लोग इंस्टॉल पे क्लिक करोगे गाइस, वहां पे जाके आपने अबाउट सेक्शन में चले जाना है, उसको फिर से रिफ्रेश करना है, जहां पे आपको देखने को मिलेगा कि आपके फोन में iOS 16.2 का जो बीटा डेवलपर 2 है गाइस वो डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। डाउनलोड करने में गाइस टाइम लगेगा क्योंकि इसका साइज पांच जीबी का अराउंड है, बट आपके पास अच्छा अगर वाईफाई है तो आप इसे इजीली इंस्टॉल कर सकते हो। तो ये थोड़ा टाइम लेगा, तो जैसे इंस्टॉल हो जाएगा गाइस ये रिबूट करेगा, जिसमें थोड़े बहुत बग्स भी हैं। यहाँ पे मैं आपको दिखा भी देता हूँ गाइस कि बग्स कुछ ज्यादा नहीं है, जो कि मैंने चेक किए हैं वो काफी माइनर्स हैं और कनेक्टिविटी इश्यूज वाले हैं, तो ज्यादा दिक्कत नहीं होगी क्योंकि मैंने इसके सारे बग्स चेक किए हैं। स्टेप बाय स्टेप मैंने इसको अच्छे से पढ़ा है कि कौन कौन से बग्स हैं, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आपके फोन में कोई भी मेजर बग देखने को नहीं मिलेगा, जो कि एक बहुत अच्छी चीज है। तो सिंपली गाइस जैसे ही इंस्टॉल हो जाएगा, रिबूट हो जाएगा एक बार, देन आपके फोन में गाइस iOS 16.2 इंस्टॉल हो जाएगा, जिसके बाद आपको नए फीचर्स मिलेंगे, साथ साथ गाइस 5G का सपोर्ट भी मिलेगा। तो काफी इजी वे था गाइस, जिसकी हेल्प से आप लोग 5G इनेबल कर पाओगे अपने iPhone 11, 12, 13, 14, जो भी आपके पास iPhone का डिवाइस है। और ऐसा करने से गाइस आपका एक और फायदा होगा कि इन फ्यूचर कोई भी अपडेट आता है डेवलपर बीटा का, तो वो गाइस डायरेक्टली आपके अबाउट सेक्शन में देखने को मिल जाएगा, आपको एक्सटर्नली डाउनलोड करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, जो कि एक काफी इजी वे है। तो ट्राई करो गाइस, आपको 5G देखने को मिला है कि नहीं इस ट्रिक के बाद कमेंट सेक्शन में बताओ, ताकि बाकी यूजर को देखने को मिल सके। और अगर आपके फोन में 5G इनेबल हो चुका है गाइस तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ताकि आपको वीडियोस में ऐसी और कमाल की ट्रिक्स मैं आपके लिए लाता रहूं। और वीडियो अच्छी लगी होगी गाइस तो लाइक जरूर करना।